हेलो, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके YouTube channel basics of Dheeraj sir पे, जहां ना केवल आप लोगों के बोर्ड एग्जाम्स, कंपटीशन एग्जाम्स के सारे टॉपिक्स क्लियर करवाए जाते हैं, बल्कि टाइम टू टाइम आपको notes भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं और जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स है उससे रिलेटेड वीडियोज़ भी हैं और आपको मोटिवेशनल वीडियोज़ भी प्रोवाइड कराए जाते हैं। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, resistor in parallel. देखिए, ये मैंने एक सर्किट diagram बनाया है जिसके थ्रू सबसे पहले हम समझेंगे what is the resistor in parallel, कैसे ये पैरेलल कॉम्बिनेशंस होता है और किस तरह से ये काम करते हैं। तो देखिए, जैसे आप देख रहे होंगे, जैसे आर वन, are to और R three, these three are resistor. ये मैंने थ्री रजिस्टर्स लिए हैं और ये पैरेलल क्यों है? Because देखिए इनके starting points they all are कहां पे अटैच हो रहे हैं? At a single point X, ठीक है। और इन सभी का एंड पॉइंट देखिए, एंड पॉइंट देखिए आर वन का, are to का और आर थ्री का, तीनों कौन से पॉइंट पे एंड हो रहे हैं? वाई पे। तो ऐसे रजिस्टर चाहे वो कितने ही हों, समझ रहे नंबर्स में, अगर वो सभी एक, उनका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो सेम हो और एंड पॉइंट भी क्या हो, सेम हो, तो ये जो कॉम्बिनेशन होता है that is called parallel combination. ये आपके न्यूमेरिकल्स जब आप सॉल्व करेंगे तब भी आपके बहुत काम आएगा। सेकंड देखिए, जब भी हम ये ये पैरेलल कॉम्बिनेशंस बनाते हैं और अगर मैं इन सभी में पोटेंशियल डिफरेंस देखूं, तो अगर आप वोल्ट मीटर लगा करके सभी में, अगर मैं वोल्ट मीटर लगा के चेक करूं तो आप देखेंगे कि सभी का पोटेंशियल डिफरेंस सेम आएगा। सेम क्यों आता है? क्योंकि देखिए, जब भी हम किसी दो पॉइंट के बीच में किसी दो पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस निकालते हैं तो वो हमेशा ही आपका सेम आएगा। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो ये सबसे पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक जो इसका आया है पैरेलल का, कि इसके अंदर पोटेंशियल डिफरेंस तीनों में सेम आएगा। और ये जो एमीटर मैंने लगा रखा है, यहां से हटा के अगर मैं इसमें आर वन में रखूं तो मैं देखूंगा कि इसका करंट जो है वो आर वन रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग आएगा। यहां पर अगर एमीटर are to में लगाते हैं तो are to के अकॉर्डिंग ये भी चेंज I to आएगा। और आर थ्री में भी अगर मैं एमीटर लगाता हूं तो इसकी भी जो मेरे पास रीडिंग आएगी वो आर थ्री के अकॉर्डिंग चेंज आएगी। That means कि इसके अंदर जो करंट फ्लो होता है आर वन, are to और आर थ्री में, ये डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो इसीलिए आर वन के करंट को हमने I one से डिनोट किया, are to के करंट को आई टू से डिनोट किया और हमने आर थ्री के करंट को I three से डिनोट किया। तो ये तीन चीजें जो इस सर्किट diagram से हमने सीखी। पहली कि जब भी हम कोई भी रेजिस्टर्स को हम पैरेलल कॉम्बिनेशंस में लगाते हैं तो उनका जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है और उनका जो एंड पॉइंट होता है वो दोनों सेम होते हैं, ठीक है। सेकंड, इन तीनों रेजिस्टर्स में या जितने भी रेजिस्टर्स हों इन सभी का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा that will be same, हमेशा सेम होगा, और जो करंट है वो तीनों रेजिस्टर्स में डिफरेंट डिफरेंट होंगे। तो अगर आपको थ्योरी लिखनी है सपोज that, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले सर्किट diagram बनाया आपने। जैसे ही आप ये सर्किट diagram कंप्लीट करते हैं उसके बाद देखिए ये इसके notes मैंने बनाए हैं, सर्किट diagram बनाया, और अभी जो हमने चीज लैंग्वेज में समझी है उसी को मैंने ये यहाँ पे देखिए लिखवा दिया है। क्या है ये, in parallel combination starting point of all resistor, हमने देखा सभी रेजिस्टर के starting point connected to a same point. जैसे हमने यहां पे सेम पॉइंट क्या लिया, X, and end point connected to the same point Y। तो अकॉर्डिंग टू this diagram, ये diagram हम ड्रॉ कर देंगे। अगर आप वहां पे कोई दूसरा diagram ड्रॉ करते हैं तो आपने जो भी नेम लिखे हैं वो मेंशन कर दीजिए यहां पे। In all resistor potential difference V क्या आया था हमारे पास, सेम, ठीक है, because between the two points potential difference V is same. हमेशा टू पॉइंट्स के बीच में जब भी आप पोटेंशियल डिफरेंस निकालेंगे तो हमेशा सेम आता है। But in all resistor current is change, इसमें करंट चेंज था, like in R one current क्या आया था I one, in R two current is I two, and R three in R three में क्या करंट आया था हमारे पास I three. Next देखिए, अब इसके बाद आपको क्या करना है, ये पहले आप पॉइंट मेंशन कर दिया आपने, diagram बनाया, फिर ये थ्योरीज लिखी, फिर देखिए अब इसमें आ जाएंगे। According to Ohm's law in I one resistor R one is, तो हम इसमें जब I one की वैल्यू निकालेंगे तो देखिए क्या निकालेंगे, V upon are one. क्यों लिखा हमने, क्योंकि V तो सेम रहता है लेकिन आर वन चेंज हो रहा था ना, तो इसलिए I one का क्या आया, V upon R one. Same according to the Ohm's law, same यही लैंग्वेज लिखनी है, जहां पर I one था वहां पे आई टू आ जाएगा, R two I R one की जगह are to आ जाएगा। तो जब यहां से हम आई टू की वैल्यू निकालेंगे तो V upon are to आ जाएगी वैल्यू। सेम देखिए वही according to Ohm's law in I three, A I three मतलब करंट जो आ रहा है इन रेजिस्टर are three यहाँ पे मेंशन करेंगे, करंट हम निकालेंगे I three is equals to V upon R three. तो ये तीनों I one, I to और I three के हमने वैल्यूज निकाल ली। इन सब में आप एक चीज देखिए V same आ रहा है क्योंकि potential difference is always be same in parallel combination. अब देखिए इसके बाद आपको क्या करना है, इन रेजिस्टर टोटल करंट, अब हम क्या निकाल रहे हैं देखिए, total current I, capital I क्या हो जाएगा, तो इसमें तीन रेजिस्टेंस हैं तो देखिए तीनों का प्लस आएगा, I one, I to और I three, ये मैंने तीनों का प्लस कर दिया। तो जो टोटल I है उसकी वैल्यू क्या होगी हमेशा V upon R, total I है तो total V upon R. I one की वैल्यू हमने अभी अभी मेंशन करी देखिए V upon R one.
plus I two की वैल्यू क्या आई है हमारे पास, V upon R two plus V upon R three. अब आप इसमें से गौर से देखिए तो सभी में V common है, तो आप V common ले लीजिए। जैसे आप V common लेंगे तो देखिए ये V ऊपर था तो इसलिए वन अपॉन क्या बचा ये आर वन प्लस, इसमें भी देखिए one upon R two plus one upon R three, ये कॉमन आ गया, और ये V upon are, तो ये V से V cancel, तो ये क्या कॉम्बिनेशन आया आपके पास, देखिए one upon R equals to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो इसमें जो भी टोटल आएगा आपके पास रेजिस्टेंस, ये ध्यान रखिएगा टोटल जो रेजिस्टेंस है वो हमेशा बाकी जितने रेजिस्टेंस है उनका रेसिप्रोकल होता है। देख रहे हैं रेसिप्रोकल हो रहा है one upon R one, one upon R two, one upon R three. तो ये आपको derivation में प्रूव करके दिखाना है। तो सबसे पहले diagram बनाएंगे, फिर ये notes बनाएंगे, लास्ट में आपको ये प्रूव करके दिखाना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसमें या तो डेरिवेशंस आते हैं या न्यूमेरिकल्स आते हैं। तो देखिए मैंने एक numerical यहाँ पे आप लोगों के लिए रखा हुआ है पहले से बना के। ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ये पुटअप होता है इस टाइप का आपका। तो ये क्या करेंगे, ऐसे सर्किट diagram दे दिया या लैंग्वेज में भी दे सकते हैं आपको। ये तीन रेजिस्टेंस है, फाइव ओम, टेन ओम और थर्टी ओम ये, और इसकी बैटरी देखिए कितने वोल्ट की लगी हुई है, ट्वेल्व वोल्ट की। अब इसमें ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे। फर्स्ट है इन आई, मतलब करंट थ्रू ईच रजिस्टर, हमें करंट निकालना है सभी रजिस्टर्स में। तो देखिए फर्स्ट जब मैं सॉल्व कर रहा हूं तो सभी रजिस्टर मतलब फर्स्ट में कितना है फाइव ओम, तो हमें पता है जैसे ही सभी में करंट आएगा तो I one equals to V R one, क्योंकि करंट तो सब में चेंज होता है ना। तो देखिए I one, अब V की वैल्यू तो कितनी है ट्वेल्व वोल्ट, वो तो सेम ही रहनी है। आर वन कितना है आपके पास, ये रहा, यहाँ पे लिख लीजिए ये आर वन है, ये are to है और ये आपके आर थ्री है। तो आर वन कितना आ गया फाइव, फाइव से इसको कट कर दीजिए, फाइव टू जा टेन, पॉइंट फाइव फोर जा ट्वेंटी एम्पियर, ये आ गया I one आपका। अब आप सेकंड सॉल्व करेंगे आई टू, तो आई टू क्या हो जाएगा we upon are to, तो वी कितना था ट्वेल्व, लेकिन are to कितना आया टेन। तो देखिए जब भी हमारे पास ऐसी वैल्यूज होती है तो नीचे वन जीरो है तो ऊपर वन के बाद पॉइंट, मतलब सभी का अलग अलग करंट निकालना है। ये फर्स्ट सेकंड एंड देखिए थर्ड, तो I three में कितना आ जाएगा we upon are three, तो वी की वैल्यू कितनी है हमारे पास ट्वेल्व वोल्ट, और आर थ्री कितना है देखिए थर्टी, ये देखिए थर्टी, तो ये पॉइंट्स में चली जाएगी वैल्यू। जब आप डिवाइड करेंगे ट्वेल्व को थर्टी से तो पॉइंट लगाते एक जीरो आ जाएगा, थ्री फोर जा, ये आ गया आपका पॉइंट फोर एम्पियर। तो तीनों के हमने पहले करंट निकाले। अब सेकंड क्या कह रहा है वो टोटल करंट इन सर्किट, तो टोटल करंट कैसे निकालेंगे, इसमें तीन है तो टोटल I कितना आ जाएगा, तीनों को प्लस कर दीजिए, ये रहा two point four plus one point two plus point four, plus करके देख लीजिए फोर टू एट और four twelve, carry one two three four, four point two ampere, ये टोटल करंट आ गया आपके पास। अब जो इंपॉर्टेंट चीज है थर्ड वाला देखिए, थर्ड में क्या पूछा है, टोटल सर्किट रेजिस्टेंस। तो हमने देखा था टोटल जब सर्किट रेजिस्टेंस हमने निकाला था तो one upon R equals to क्या आया था, one upon R one plus one upon R two, reciprocal आए थे ना, क्योंकि इसमें तीन रेजिस्टेंस हैं तो तीनों का रिसिप्रोकल आ गया। तो अब इनकी वैल्यूज पुट कर दीजिए, कितनी कितनी है देखिए, one by five plus one by ten plus one by thirty. तो फाइव, टेन और थर्टी इनका आप क्या लेंगे, एल सी एम। एल सी एम लेके सॉल्व करते हैं ना। देखिए मैं यहीं पे इसको सॉल्व कर देता हूं। तो ये आ गया हमारे पास one upon R equals to L C M. देखिए फाइव, टेन और थर्टी, जब भी आप एल सी एम लें और सभी एक ही टेबल में आ रही हों तो जो बिगर होता है वो आपका एल सी एम हो जाता है। तो थर्टी हो जाएगा, तो फाइव से थर्टी को डिवाइड कर दीजिए, फाइव सिक्स जा थर्टी या सिक्स वन जा सिक्स। जब भी ऐसे रेशनल नंबर आए बीच में प्लस माइनस आए तो ये भी मैथमेटिक्स है, थोड़ा समझा देता हूँ। डेनोमिनेटर से डिवाइड करो, जो आंसर है उसको न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर दो। प्लस अब देखिए टेन से थ्री, थ्री वन जा थ्री, प्लस थर्टी का थर्टी में वन बार, वन इंटू वन, अब ये कितना हो गया सिक्स थ्री नाइन और वन, टेन बाय थर्टी, तो वन बाय are. ये देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ten R equals to thirty one जा थर्टी, तो R equals to thirty by ten, divide कर दीजिए तो आर की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, थ्री। Are को हम किस में दिखाते हैं, ओम में, तो थ्री ओम आ गया। ये आ गया इसका टोटल रेजिस्टेंस। तो इस तरह से आप किसी भी क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। आपको बस करना क्या होता है, देखिए सबसे पहले diagram बनाएंगे, derivation में मैं बता रहा हूं, अगर derivation पूछे कर, सबसे पहले diagram, फिर ये थ्योरीज करके लास्ट में यहां तक क्लियर कर दीजिएगा। One upon R equals to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. इससे रिलेटेड कोई भी क्वारीज होती है तो मुझे आप कमेंट्स करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you so much.